CNC VMC machine की प्रोग्रामिंग सीखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।
Hello friends, welcome back to my YouTube channel cncgurumahendraverma और मैं MAHENDRA VERMA आज आपके लिए बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेके आया हूं। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कोई भी नया आने वाला वीडियो तो सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो दोस्तों आज का वीडियो जो है वो सेवन ऑपरेटिंग मोड जो होते हैं cnc machine के, उसके बारे में आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि कौन-कौन से मोड होते हैं। कि जैसे सबसे पहले मैं बात करूँगा यहाँ पे EDIT मोड और उसके बाद में एस बी के। एस बी का मतलब होता है दोस्तों सिंगल ब्लॉक, तो सिंगल ब्लॉक मोड होता है यहाँ पे। और यहाँ पर इसको कहते हैं AUTO मोड, ताकि मशीन आपकी AUTO में चलती है। और उसके बाद में बात करेंगे हम लोग MDI यानी कि मैनुअल डाटा इनपुट। और उसके बाद में जो है वो यहाँ पर जो है वो आपका एम पी जी मोड, जिसको हम मैनुअल पल्सेस जनरेटर मोड भी कहते हैं, और जो कि HANDLE Mode के रूप में जो है वो वर्किंग करता है। यहाँ पर देखिए ये एक जो है वो हैंडल लगा हुआ है और इस हैंडल के द्वारा जो है वो आप एक्सिस को मूव कर सकते हैं, एक्स एक्सिस और जेड एक्सिस को। और उसके बाद में जो है वो JOG मोड है, और JOG मोड के अंदर जो भी हमारे वर्किंग होते हैं वो कर सकते हैं। उसके बाद में जेड आर यानी कि आपका, अ, REFERENCE मोड है, तो एक्स और जेड एक्सिस को अगर आप REFERENCE करना चाहते हैं तो जेड आर एन जो मोड है आपका सिलेक्ट करना होगा। तो अब सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि EDIT मोड का मतलब क्या होता है। तो EDIT मोड के अंदर दोस्तों हम लोग एक काम कर सकते हैं, जैसे अगर आपको कोई नया प्रोग्राम डालना है या फिर पुराने प्रोग्राम में अगर आपने कोई चेंजिंग करना है तो आप EDIT मोड सिलेक्ट करके कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको मोड सिलेक्ट करना होगा EDIT, और उसके बाद में जो है वो यहाँ पे बीजी EDIT में जा करके और आपको जो है वो प्रोग्राम जो है वो सिलेक्ट करके आपको करना होगा। और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर देखिए ये, ये एम पी जी वाला जो है, और एम पी जी का मतलब होता है दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप, अ, आपका जो मैनुअल पल्सेस जनरेटर है, और एम पी जी का यूज कर सकते हैं मैनुअल पल्सेस जनरेटर के अंदर। और उसके बाद में दोस्तों, अ, जो आपका एम पी जी है वो जो है वो, अ, आप माइक्रोन में जितने भी माइक्रोन में आगे पीछे करना चाहते हैं कर सकते हैं। JOG मोड के अंदर दोस्तों बाकी सारे वर्क होते हैं, जो भी आप मैनुअली वर्क करना चाहते हैं सारे मैनुअल वर्क जो है वो JOG मोड के अंदर होते हैं। और उसके बाद में दोस्तों हम लोग बात करेंगे यहाँ पर, अ, देखिए कि ये मशीन जो है वो इसके अंदर बहुत सारे जो है वो वर्किंग होते हैं। सामने आप यहाँ पे एक्स वाई जेड एक्सिस कर देख रहे हो, तो एक्स जेड जो एक्सिस है वो JOG मोड में ही जो है वो हम लोग जो है वो मूवमेंट करवा सकते हैं। और उसके बाद में बात करते हैं दोस्तों ऑटोमेटिक मोड और MDI। तो MDI में क्या होता है कि आप कोई भी वर्क जो है वो आपका जो प्रोग्राम होता है मेन प्रोग्राम में सेव नहीं होता है, आप मैनुअल डेटा इनपुट डाल करके एक टेम्परेरी कमांड डाल करके आपके स्पिंडल को रन कर सकते हो। मशीन के जो भी फंक्शंस हैं उनको जो है वो देख सकते हो। जैसे कूलेंट को रन करके देखना है आपको तो आपने कमांड टाइप करनी है, जैसे एम जीरो थ्री मैं यहाँ पे कमांड डालूंगा एम जीरो थ्री, और उसके बाद मैं स्पिंडल की स्पीड डाल दूंगा और उसके बाद मैं इंसर्ट करूंगा तो कमांड मेरी इंसर्ट हो जाएगी और उसके बाद मैं साइकिल स्टार्ट का बटन जो है वो मैं दबाऊंगा। जैसे साइकिल स्टार्ट का बटन दबाऊंगा और आप यहाँ पे देखेंगे कि हमारा जो स्पिंडल है वो घूमने लग गया है। तो आप मैंने यहाँ पे डाला है एम जीरो थ्री एस एक हज़ार डाला और उसके बाद में जो है वो आ, कमांड जो है वो उसने ले लिया और स्पिंडल जो है हमारा घूमने लग गया है। तो दोस्तों सभी मोड जो है वो मशीन के जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, सभी मोड के बारे में जानना ज़रूरी है। और दोस्तों अब मैं आपको यहाँ पर जो है वो बात करूँगा नेक्स्ट मोड की। देखो यहाँ पे एक्स एक्सिस में अगर हम मैनुअल पल्सिस जनरेटर में अगर मूव करना चाहें तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पर देखो इस प्रकार से इसको घुमाएंगे तो आपका यहाँ पर देख रहे हो कि ये एक्स और एक्स एक्सिस को अगर मैं सेलेक्ट करूँगा तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू देखो चेंज हो रही है। तो एक्स और जेड एक्सिस को मूव करवाना चाहते हैं तो आप आसानी से करवा सकते हैं। और रेफरेंस मोड होता है दोस्तों, यहाँ पर रेफरेंस में करवा सकते हैं। जैसे मैंने रेफरेंस मोड को सिलेक्ट किया और एक्स को दबा दिया तो मशीन हमारी होम पोजीशन पर जो है वो पहुँच गई है। तो उसके बाद में दोस्तों देखो यहाँ पर हमारी मशीन जो है वो मशीन का एक्स एक्सिस जो है वो जीरो हो गया है। और यहाँ पर जो है वो आप इस प्रकार से आसानी के साथ में जो है वो मशीन के अंदर जो है वो आ, आराम से इसको जो है वो दोस्तों कर सकते हैं। तो सात ऑपरेटिंग मोड होते हैं। सबसे पहले मैं आपको मोड बताता हूँ कितने हैं। देखो EDIT मोड एक और ये सारे टोटल गिन करके सात मोड होते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.